क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं, तेरह का एल एच एस लेते हैं। दिया है साइन क्यूब थीटा प्लस में कॉस क्यूब थीटा बटा में sine theta plus cos theta और प्लस में साइन थीटा कॉस थीटा। तो वहाँ A cube plus B cube वाले फॉर्मूले पे ऊपर सेट करते हैं, तो हो जाएगा sine theta plus cos theta into में sine square theta minus sine theta cos theta और प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा और बटा में जो है आपका वो तो रहेगा ही sine theta plus cos theta और यहाँ हो जाएगा आपका प्लस में sine theta into cos theta. Actual में यहाँ फॉर्मूला लगाए A cube plus B cube का, मैं लिख देता हूँ A plus B A square minus का ए बी प्लस का बी स्क्वायर। तो देखा ये और ये कट जाएगा, यहाँ देखो sine square theta plus cos square theta ये दोनों मिलकर वन हो गया, वन माइनस में साइन थीटा कॉस थीटा और वहां पे है प्लस में साइन थीटा कॉस थीटा, ये तो ये कट जाएगा आपका वन आ गया, आर एच एस आ गया। तो हमें यही ना प्रूव करना था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर।